exercise 10.1 में हमने लाइन की स्लोप कैसे निकाली जाती है उसके बारे में सीखा था। exercise 10.2 में हमने लाइन की इक्वेशंस कैसे बनानी है वो सीखी है। अब exercise 10.3 स्टार्ट हुई है। इसमें हम दो लाइंस के बीच का डिस्टेंस, एक पॉइंट से लाइन का डिस्टेंस, इसके साथ साथ एक लाइन की फॉर्म को दूसरी लाइन की फॉर्म में बनाने के कंसेप्ट के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। तो हमने जैसे कि क्लास टेंथ में भी मैंने आपको जब three chapter, third number chapter किया था तो हमने वहां पर भी लाइंस की जो जनरल इक्वेशन होती है वो कुछ इस फॉर्म की होती है जो आपको ये रेड बॉक्स में दिख रही है, a x plus b y plus c, कुछ इस फॉर्म की होती थी ना। एग्जाम्पल से देखें, three x plus four y minus six is equal to zero ऐसा होता था, जहां फिर ऐसा होता था three x plus four y is equal to six. तो ये हमारे पास लाइन की जनरल इक्वेशन होती है, ठीक है। तो जनरल फॉर्म क्या होती है, a x plus b y plus c is equal to zero. ये हमने बहुत पहले भी अच्छे से किया है। तो चलो अब हमने इस एक्सरसाइज में दो लाइंस का डिस्टेंस, एक पॉइंट से लाइन का डिस्टेंस, इसके साथ साथ जो स्लोप इंटरफॉर्म होती है, जो पॉइंट स्लोप होती है, स्टैंडर्ड फॉर्म होती है, इंटरसेप्ट फॉर्म, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, इनको एक दूसरे में कन्वर्ट करना है। जैसे कि जैसे कि सम में आपको स्लोप इंटरसेप्ट दे रखी होगी, आपको बोला जाएगा इसको कन्वर्ट कर दीजिए इंटरसेप्ट फॉर्म में, या फिर आपको स्टैंडर्ड फॉर्म दे रखी होगी, आपको बोला जाएगा इसको पॉइंट फॉर्म में कन्वर्ट कर दीजिए। बस कुछ ऐसे फंडे हैं जो हमने एक्सरसाइज में करने हैं। सबसे पहला देख लेते हैं, जैसे यहाँ के बोला गया है कि जनरल इक्वेशन ऑफ लाइन को आप कन्वर्ट कर दीजिए इंटरसेप्ट फॉर्म में। अब लाइन की जनरल इक्वेशन मैंने अभी अभी आपको बताई, वो क्या होती है, a x plus b y plus c is equal to zero. ये जनरल इक्वेशन होती है। इसको बोला जा रहा है कि आप इस जनरल फॉर्म को कन्वर्ट कर दीजिए इंटरसेप्ट फॉर्म में। वो क्या होती है, x over a plus y over b is equal to one. हमने पीछे वाली एक्सरसाइज में भर भर के किया है, ठीक है। आप बोला गया है कि इस जनरल फॉर्म को कन्वर्ट कर दीजिए इस जनरल फॉर्म में। तो एग्जांपल से समझ लेते हैं। तो जैसा कि जनरल लाइन की इक्वेशन हमें ये दे रखी है, a x plus b three y minus six is equal to zero. अब जो हमारी इंटरसेप्ट फॉर्म है वो कैसी है, x over a plus y over b is equal to one है, है ना। मतलब यहाँ पे हमारे पास वन है और यहाँ पे हमारे पास क्या है, जीरो है। इस सिक्स को दूसरी साइड शिफ्ट कर दो तो क्या बन गया, two x plus three y is equal to six. अब जनरल फॉर्म में हमारे पास यहाँ पर क्या है, वन है। तो यहाँ पे वन बनाने के लिए क्या किया, सिक्स को इनके नीचे फेंक दिया, तो ये बन गया two x over six plus three y over six is equal to one. इसने इसको कट कर लिया थ्री पे, इसने इसको कट कर लिया टू पे, तो बना क्या, x over three y over two is equal to one. तो ये हमारे पास क्या हुआ फिर, जनरल इक्वेशन जो है, लाइन की जनरल इक्वेशन जो है वो कन्वर्ट होगी इंटरसेप्ट फॉर्म में।
बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए एक और समझ लेते हैं। यहाँ पर बोला गया है जर्नल इक्वेशन ऑफ लाइन को आप स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर दीजिए। जर्नल लाइन की इक्वेशन क्या है, a x plus b y plus c is equal to zero. और जो जनरल इक्वेशन होती है स्लोप इंटरसेप्ट लाइन की वो क्या होती है, y is equal to m x plus b. कुछ मैथ्स में यहाँ पे सी भी लिखा होता है, हमने जो पीछे वाली एक्सरसाइज थी 10.2 उसके बेसिक वीडियो में वहां पे भी इसको किया था। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। बोला क्या गया है कि लाइन की जनरल इक्वेशन गिवन है, तो ये हमारे पास लाइन की जनरल इक्वेशन है। 6 को दूसरी साइड शिफ्ट किया, ऐसा बन गया। अब देखो जो हमारे पास स्लोप इंटरसेप्ट की फॉर्म है वो क्या है, y is equal to m x. तो y वाला जो कोऑर्डिनेट है वो इधर लिख लिया पहले, three y is equal to दूसरे इधर उधर किए minus two x plus six बन गया। अब यहाँ पर y हमारे पास अकेला है तो ऐसे ही 3 को फिर क्या कर रहे हैं, सभी के नीचे शिफ्ट कर दिया, तो क्या बना, माइनस का two over three plus six over three. इसने इसको कट कर लिया 2 पे, तो रिजल्ट क्या है, y is equal to minus two x over three plus two. तो ये देखो स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म जैसे ही बन गया ना, तो ऐसे एक जनरल फॉर्म की इक्वेशन दूसरी जनरल फॉर्म में कन्वर्ट करनी है। यहाँ पे जो सबसे मेन बात है, जब आप ऐसा करते हो तो यहाँ पर ये जो x का कॉफिशिएंट होता है, ये जो x का कॉफिशिएंट होता है ये हमारी स्लोप होती है लाइन की, वो हम m से डिनोट करते हैं ना। तो जनरल फॉर्म में देखो mx है ना, mx, तो m हमारी होती ही क्या है, स्लोप है ना। तो यहाँ से सीधा ही हमें वैसे जब हमारे पास कोई लाइन इस फॉर्म में दे रखी होगी तो यहाँ से उसकी स्लोप सीधा ही पता चल रही है कि m हमारी स्लोप है, तो मतलब जो x का कॉफिशिएंट होगा इस फॉर्म में वो हमारी स्लोप ही होगी। उसके बाद हमने एक पॉइंट से लाइन का डिस्टेंस निकालना है। जैसे एग्जांपल में देखो यहाँ पर हमारे पास एक पॉइंट है P, ठीक है, और एक लाइन है a x plus b y plus c general form से। तो हमने इस पॉइंट से लेके इस लाइन तक का डिस्टेंस निकालना है। अब कुछ बच्चे सोचेंगे ये डिस्टेंस ऐसे वाला भी हो सकता है, इस ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, ये तो बहुत डिस्टेंस है, ये कौन सा है? ये फॉर्मूला सबसे शॉर्ट डिस्टेंस जो परपेंडिकुलर होता है, जो परपेंडिकुलर होता है सबसे शॉर्ट डिस्टेंस, ये जो ब्लैक वाली लाइन है ना, ये वाला डिस्टेंस है, ठीक है, जो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है पॉइंट से लेके लाइन तक का, वो डिस्टेंस हम इस फॉर्मूले की सहायता से निकालते हैं। A x one plus b y one plus c, ये जो एक्स वन वाई वन वो वही है जो पॉइंट के कोऑर्डिनेट होंगे एक्स वन वाई वन है ना, पॉइंट ऐसा होता है ना एक्स वन वाई वन, ये वही है। कुछ मैथ में इसको एक्स जीरो वाई जीरो कुछ में कुछ भी ऐसा वैसा कुछ भी लिख लो, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला है पॉइंट से लाइन का डिस्टेंस निकालने के लिए। और नीचे हमारा इंस्टाग्राम का अकाउंट है, इसको भी फॉलो कर लीजिएगा, अच्छा फील होता है। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसा कि बोला है कि एक पॉइंट है फाइव टू का और एक लाइन है ऐसा, इनका डिस्टेंस निकालना है। तो हमारे पास जनरल फॉर्म से कंपेयर करो, ये हमारे पास ए हुआ थ्री और ये फोर हमारा बी हुआ और ये फाइव हमारा सी हुआ और ये हमारा एक्स वन हुआ और ये हमारा वाई वन हुआ। फॉर्मूले में वैल्यू फिल करनी है और आंसर है। और हाँ, यहाँ पे जो सबसे मेन कंसेप्ट है कि जो ऊपर है वो आपका मॉड में होगा, मॉड में, ठीक है। ये मॉड का सिंबल होता है ना, ऐसा मॉड में होता है। अब ये मॉड में क्यों है? क्योंकि अगर ये रिजल्ट नेगेटिव का भी आता है तो वो इसको क्या करने वाला है, पॉजिटिव में। पॉजिटिव में क्यों करेगा? क्योंकि डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव में नहीं हो सकता, तो इसलिए ये मॉड में होता है। उसके बाद हमने बात करनी है कि जो दो पैरेलल लाइन होगी उनके बीच का डिस्टेंस कैसे निकालें। तो उसका डिस्टेंस आप इस फॉर्मूले की सहायता से निकालेंगे। D is equal to mod में C two minus C one over under root A square plus B square. तो आप डायग्राम में देख रहे हो दो लाइन एक दूसरे के पैरेलल चल रही है। अच्छा, अब ये कैसे पता चला कि ये पैरेलल है? एग्जाम्पल से समझो। मान लो आपके पास ये दो लाइन है, three x plus four y plus seven is equal to zero और दूसरी line three x plus four y minus five is equal to zero. अब ये कैसे पता चला कि ये पैरेलल है? ये देखो, इसमें एक्स वाला और इसमें एक्स वाला, इसमें वाई वाला और इसमें वाई वाला, दोनों सेम ही है। जब किसी दो लाइंस का एक्स का कॉफिशिएंट और वाई का कॉफिशिएंट एक ही होगा तो वो दो लाइन पैरेलल होंगी, उसका बस सी बदलता है। जनरल फॉर्म में देखो, ये हमारे पास ए वन हुआ पहली लाइन का और ये हुआ बी वन और ये हुआ हमारा सी वन, ये हुआ ए टू और ये हुआ बी टू और ये हुआ सी टू, है ना। बस सी वन और सी टू में चेंज होता है, ए और बी दोनों का सेम ही होता है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू थ्री हुई, बी की फोर, मतलब दोनों की सेम ही है, तो यही रहने वाली, चाहे इसको वन लिख लो चाहे इसको टू लिख लो, है ना। तो सी वन ये है, सी टू ये है, फॉर्मूला ये है, इसमें हमने फिल करना है और हमारे पास रिजल्ट है। याद रखना है यहाँ पर भी ऊपर मॉड में है, क्योंकि हमें याद रखना है कि मॉड में जो भी डिस्टेंस होता है वो पॉजिटिव का होता है, जो डिस्टेंस होता है वो वैसे भी पॉजिटिव में ही लिया जा सकता है। तो ऐसे करके ये हमारा बेसिक वर्क है जो हमने जो हमने exercise 10.3 में करना है। आप इसको दो से तीन बार अगर देख लेते हो तो आप एक्सरसाइज खुद ही डन कर लोगे। अगर आपको ये समझ में लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है।